नमस्कार दोस्तों, मैं अनुराग कुमार आपका स्वागत करता हूं आपके अपने शो पाँच का पंच में। चलिए हम आगे बढ़ते हैं प्रश्नों की तरफ। जीवन आपको वह नहीं देता जो आप चाहते हैं, ये आपको वो देता है जो आप काम करते हैं। ठीक है दोस्तों, अब हम आगे बढ़ते हैं प्रश्नों की तरफ। पहला प्रश्न, 30 जुलाई 2020 को प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी किस देश के उच्चतम न्यायालय के नए भवन का शुभारंभ करेंगे? चार ऑप्शन है आपके पास, नेपाल, म्यांमार, मॉरिशस या इनमें से कोई नहीं। चलिए इसका जवाब देखते हैं। इसका जवाब है मॉरिशस। कैसे, देखिए, भारत यहाँ है, मॉरिशस एक अफ्रीकन देश है। ठीक है दोस्तों, ओके। अब ये किस हेतु प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इसका उद्घाटन क्यों करेंगे, इसके बारे में जानना बहुत जरूरी है। भारत सरकार ने पांच परियोजनाओं के लिए 2016 में मॉरिशस को तीन सौ तिरपन मिलियन अमेरिकी डॉलर का विशेष आर्थिक पैकेज दिया था, जिसके अंतर्गत ये जो उच्च न्यायालय बना है यह पहली परियोजना है। ठीक है दोस्तों, आगे देखते हैं। हिंद महासागर में स्थित, ये देखिए हिंद महासागर पूरा है, हिंद महासागर में स्थित अफ्रीका महाद्वीप का ये मॉरिशस एक द्वीप देश है। ठीक है दोस्तों, और मॉरिशस का राष्ट्रीय पंछी डोडो, जैसा आप ये फिगर में देख रहे हैं, डोडो है, जो इस दुनिया में लगभग विलुप्त हो चुका है। ठीक है दोस्तों, और एक बात और, एक मॉरिशस एकमात्र अफ्रीकन देश है जहां की 50% से भी ज़्यादा आबादी हिंदू की है। ठीक है दोस्तों, और एक खास बात, मॉरिशस की कोई सेना नहीं है, लेकिन इसके पास एक तटरक्षक बल और एक पुलिस बल है। ठीक है दोस्तों, अगर देखा जाए मॉरिशस की राजधानी है पोर्ट लुई, भाषा बोली जाती है अंग्रेजी, फ्रेंच और हिंदी। प्रधानमंत्री है श्री प्रविंद जगन्नाथ। आज़ादी इसको मिली थी 12 मार्च 1968 को, किसके द्वारा? यूनाइटेड किंगडम के द्वारा। ठीक है दोस्तों, इसकी मुद्रा है मॉरिशस रूपी। ठीक है दोस्तों, आगे हम अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, किस देश के 300 साल पुराने ऐतिहासिक मंदिर का पुनर्निर्माण भारतीय सहायता से किया जा रहा है? ठीक है दोस्तों, बांग्लादेश, नेपाल, थाईलैंड, वियतनाम।
चलिए, इसका सही जवाब है बांग्लादेश। कैसे, चलिए आगे देखते हैं। ये जो महाकाली का मंदिर है ये ढाका में स्थित है। ठीक है दोस्तों, इसके पुनर्निर्माण के लिए सत्तानवे लाख, कितनी, सत्तानवे लाख की सहायता की गई है। ठीक है, यह सहायता उच्च प्रभाव सामुदायिक विकास परियोजना के तहत की गई है। ठीक है दोस्तों, आप अगर देखें आगे, बांग्लादेश की राजधानी क्या है? ढाका, भाषा बंगाली, राष्ट्रपति अब्दुल हामिद, प्रधानमंत्री शेख हसीना। आज़ादी इसे 26 मार्च 1971 को मिली थी और मुद्रा इसकी है बांग्लादेशी टका। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हाल में ही भारतीय स्टेट Bank ने कोविड 19 सहायता के रूप में किस देश को सोलह दशमलव दो शून्य अमेरिकी डॉलर की आर्थिक सहायता की है? ठीक है दोस्तों, चार ऑप्शन आपके पास है, बांग्लादेश, मालदीव, ईरान और म्यांमार। इसका सही जवाब है मालदीव्स। ठीक है दोस्तों, ये देखिए मालदीव्स यहाँ दिखाई दे रहा है। इसकी राजधानी देखें तो माले है, भाषा दिवेही बोली जाती है, राष्ट्रपति इब्राहिम मोहम्मद सोहिल है। आज़ादी इसे मिली थी 26 जुलाई 1965 यूनाइटेड किंगडम द्वारा और मुद्रा इसकी है मालदीव रुपया। तो भारतीय स्टेट Bank ने क्यों किया है इसके बारे में बताऊं। आ, भारत की सबसे बड़ी Bank SBI ने तरलता के लिए, किसके लिए? तरलता के लिए मालदीव को सोलह दशमलव दो शून्य मिलियन अमेरिकी डॉलर कोविड नाइन्टीन रिलीफ के लिए दिया गया है। ये क्यों दिया, सहायता क्यों दी गई है? यह सहायता मालदीव की तरफ से इंडिया फर्स्ट पॉलिसी के तहत दी गई है और दूसरा इंडिया की तरफ से क्या है, नेबरहुड फर्स्ट के तहत दी गई है। ठीक है दोस्तों, आई होप ये जानकारी आपको पसंद आएगी। आगे देखिए, अगला प्रश्न है, भारतीय उड्डयन महानिदेशक डीजीसीए द्वारा मान्यता प्राप्त भारत का पहला ड्रोन प्रशिक्षण स्कूल कौन सा है? चार ऑप्शन है, Delhi flying club, Mumbai flying club, Gujarat flying club, Nagpur flying club. दोस्तों इसका सही जवाब बताइए, कमेंट में लिखिए क्या है। इसका सही जवाब है Mumbai flying club. Mumbai flying club को इसकी मान्यता मिली है कि ड्रोन के लिए ये प्रशिक्षण दे सकता है। ठीक है दोस्तों, जैसा आप देख रहे हैं इसकी स्थापना कब हुई थी? 29 मई 1928 को इसकी स्थापना हुई थी। ठीक है दोस्तों, अगर हम देखें तो भारत देश में पहला लाई पायलट लाइसेंस किसने प्राप्त किया था? वो प्राप्त किया था जेआरडी टाटा ने, जिसे सिविल एविएशन का पितामह भी कहा जाता है।
उन्नीस सौ उनतीस में जेआरडी टाटा ने यहाँ पर ट्रेनिंग भी ली थी। ठीक है दोस्तों, और महिला में किसको पहला लाइसेंस प्राप्त हुआ था? तो ये जानकर आपको आश्चर्य होगा कि जेआरडी टाटा की बहन दिनशा पैटिट को प्रथम महिला लाइसेंस प्राप्त हुआ था। ठीक है, नागरिक उड्डयन मंत्री कौन है? सुरेश प्रभु साहब। और डीजीसीए जो है, डीजीसीए ये चौरासी एयरपोर्टों का संचालन करता है। ठीक है दोस्तों, चलिए हम अब आगे बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, Defence Institute of Advance Technology DIET द्वारा विकसित मेडिकल बेड आइसोलेशन सिस्टम का नाम क्या है? चार ऑप्शन है, आश्रय, सफलता, बचाव या विकास। इसका सही जवाब है आश्रय। कैसे, चलिए ब्रीफ में देखते हैं। आप जैसा कि देख पा रहे हैं, डाइट यूनिवर्सिटी पूना है, ये इसका लोगो दे रखा है यहाँ पर। चलिए, आश्रय नाम से एक चिकित्सा बिस्तर अलगाव प्रणाली विकसित की गई है। क्यों की गई है? डाइट ने इस प्रणाली को कम लागत वाली पुनः प्रयोजन समाधान के रूप में विकसित किया है, जिससे कि कोविड नाइन्टीन के रोगियों के उचित अलगाव को बनाया रखा जा सके। ठीक है दोस्तों, अगर हम देखें तो डाइट की स्थापना कब हुई थी? डाइट की स्थापना हुई थी सन उन्नीस सौ बावन में और इसका अभी फिलहाल नाम है Defence Institute of Advance Technology. तो इसका पहले क्या नाम था? इसका सन उन्नीस सौ बावन से लेकर सन उन्नीस सौ सड़सठ तक इसका नाम था इंस्टीट्यूट ऑफ आर्मामेंट स्टडीज। ठीक है दोस्तों, फिर 1967 से 2006 तक इसका नाम रहा इंस्टीट्यूट ऑफ आर्मामेंट टेक्नोलॉजी और 2006 के बाद इसका नाम रखा गया डाइट। ठीक है, इसके चांसलर है रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह, वाइस चांसलर है डॉक्टर सी पी राम नारायण। अब डाइट के बारे में आपको जानकारी दूं, यह एक प्रीमियम ड्रीम यूनिवर्सिटी है जो कि रक्षा मंत्रालय के तहत आती है। डाइट का कार्य क्या है? डाइट भारतीय थल सेना, जल सेना, वायु सेना के अफसरों को ट्रेनिंग देता है। साथ में ही पैरामिलिट्री फोर्स जो कि होम मिनिस्टर के अंडर में आती है, जैसे सीआरपीएफ, बीएसएफ, SSB एक्सेट्रा। इसके अलावा ऐसी बहुत सी पैरामिलिट्री फोर्सेस हैं जिसको ये ट्रेनिंग देती है। Defence पीएसयू जैसे कि एचएएल, बीएल और बीडीएल को भी ये ट्रेनिंग प्रदान करती है। साथ साथ में ये शिपिंग एजेंसियां जैसे कि कोचीन या गोवा शिपयार्ड है, इनको भी ट्रेनिंग प्रदान करती है। साथ साथ में पड़ोसी देश क्या दोस्तों, पड़ोसी देश की सेनाओं को भी ये ट्रेनिंग प्रदान करती है, जैसे श्रीलंका, अफगानिस्तान, अफ्रीकन नेशन, ऐसी बहुत सी हैं जिनको ये ट्रेनिंग प्रोवाइड करती है Defence Institute of Advance Technology. ठीक है दोस्तों, चलिए धन्यवाद इस शो को देखने के लिए। अगर ये शो आपको अच्छा लग रहा है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए ताकि इसका लाभ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मिले। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।